Guys, CAD CAM CAE tutorial point में आपका स्वागत है। तो इधर मैं मैकेनिकल डिज़ाइन रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, CAD CAM CAE related videos and SolidWorks, CATIA, Autodesk softwares के बारे में, तो एंड एनसिस के बारे में। तो आप नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप मैकेनिकल है तो बहुत ही फ़ायदेमंद एक चैनल है मेरा। आप लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज का टॉपिक है which designing software is best for the normal CAD designs। तो आप बिगिनर है क्या एक्सपीरियंस है, तो इस बारे में जानने के पहले आपको हर एक सॉफ्टवेयर का अपना फीचर्स और अपना स्पेसिफिकेशंस होता है वो हमको जानना होगा। तो चलिए हम फर्स्ट सॉफ्टवेयर से स्टार्ट करते हैं। तो इधर फर्स्ट सॉफ्टवेयर है SolidWorks। तो SolidWorks का कुछ डिज़ाइंस मेरे पास है। तो ये देख रहे हैं SolidWorks का फर्स्ट डिज़ाइन। इधर SolidWorks का कुछ अच्छा अच्छा फीचर्स है। SolidWorks beginners के लिए बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है। इधर आप अच्छा सॉलिड डिज़ाइंस के साथ सरफेस फिनिश भी कर सकते हैं। छोटे छोटे इंडस्ट्रीज़, छोटे छोटे pipe designing industries, instrument design industries and छोटे छोटे जो लोग एग्जॉस्ट वाल्व बनाता है, जो लोग टर्बाइंस बनाता है, वो हर SolidWorks की यूज़ करता है। इसके साथ आप इसको एनालिसिस सॉफ्टवेयर में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये CAD model को आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा एक सॉफ्टवेयर है। उसके बाद ये एक डिज़ाइन है और ये एक डिज़ाइन है। देख रही है आपका इसका फिनिश बहुत अच्छा है, इसका रियल टाइम ग्राफिक्स भी बहुत अच्छा है। इसको हैंडल करने में बहुत ही इजी है और बिगिनर्स बहुत अच्छा इसको हैंडल कर सकते हैं। तो ये और एक डिज़ाइन है और ये हर एक डिज़ाइन का ट्यूटोरियल मेरा चैनल में है, आप उसको जाके देख सकते हैं। तो उसके बाद में जो सॉफ्टवेयर आता है वो है CATIA। दोनों ही सेम कंपनी का है, पर CATIA का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है, SolidWorks का प्राइस को थोड़ा कम है। तो चलिए हम CATIA पे जाते हैं। तो CATIA इधर है। CATIA का यूज़र सरफेस रेफरेंस सरफेस थोड़ा अलग है। इधर आपका CATIA थोड़ा बिगिनर्स के लिए टफ होगा। एट फर्स्ट आपको SolidWorks ही ट्राई करना सकते हैं। उसके बाद आप CATIA का यूज़ करिए। CATIA में बहुत अच्छा अच्छा फीचर्स भी है। CATIA mainly automotive industry के लिए यूज़ होता है। इधर देख रहे हैं आप कार डिज़ाइन है। तो इधर CATIA का सरफेस फिनिश और सरफेस फिनिश जो अपन गाड़ी इंडस्ट्री में बहुत अच्छा होता है, उसका बहुत ही अच्छा होता है। तो इधर कुछ हम डिफरेंस देख सकते हैं, कौन कौन कंपनी CATIA use करते हैं, कौन कौन कंपनी SolidWorks use करते हैं। एक CATIA, Tesla Motors, Jaguar, हर एक गाड़ी कंपनी, कार कंपनी ये CATIA को यूज़ करते हैं। और इंस्ट्रूमेंट और मशीनरीज कंपनी देख रहे हैं, बॉस है, अदर कंपनी से वो SolidWorks को यूज़ करते हैं। CATIA में बहुत अच्छा सरफेस फिनिश होता है, इसलिए CATIA को कंपनी लोग यूज़ करते हैं, SolidWorks को मशीनरीज कंपनी यूज़ करते हैं। तो इधर और एक डिफरेंस है, CATIA में आप CAE computer aided engineering जो एनालिसिस है वो कर सकते हैं। SolidWorks में FE features है बट CATIA में ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, तो CATIA professional level के लिए बहुत ही अच्छा है। तो इसका बाद जो सॉफ्टवेयर आता है वो है क्रियो। तो क्रियो कुछ फीचर्स जान लेते हैं। क्रियो में ज़्यादातर बड़े बड़े डिज़ाइंस होते हैं, तो आप देख सकते हैं कि एक मशीनरीज है, इसको क्रियो में डिज़ाइन कर गया है। क्रियो में बहुत ही टिपिकल और क्रिटिकल टाइप का डिज़ाइंस बहुत अच्छा होता है क्रियो में। तो आप कुछ SolidWorks में हाथ आ जाने के बाद CATIA सीख सकते हैं और क्रियो सीख सकते हैं, दोनों ही अच्छा हुआ। ये देख, और बहुत अच्छा एक डिज़ाइन है, टैंक का डिज़ाइन है। वो आप एक सॉफ्टवेयर जानने के बाद अदर्स सॉफ्टवेयर में आपका नॉलेज अच्छा हो जाएगा, अपने आप सीख सकते हैं। तो थोड़ा टाइम देना होगा। तो हम बिगिनर के लिए SolidWorks बहुत ही अच्छा है। उसके बाद जो कंपैरिजन है वो क्रियो और CATIA के बीच में है। तो ईज ऑफ यूज़ में क्रियो अच्छा है CATIA से, और 3D CAD modelling में क्रियो CATIA tie up है। और आप देख रहे हैं 3D industrial IoT और इसका डिजिटलाइजेशन और ये इसके साथ अनदर एक्सटेंशन के लिए क्रियो बहुत अच्छा है। और इंडस्ट्री सपोर्टेड के लिए CATIA manufacturing, financial service, aerospace and natural resource में काम करता है। क्रियो आप कुछ कुछ कम इंडस्ट्रीज में अवेलेबल है, तो इसमें क्रियो है। उसके बाद जो सॉफ्टवेयर आते हैं वो ऑटोडेस्क इन्वेंटर या ऑटोडेस्क जो ऑटोकैड यूज़ करते हैं उसके अंदर आता है ये ऑटोडेस्क इन्वेंटर। ये भी एक बहुत अच्छा 3D software है, पर ये CATIA Creo से ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली नहीं है। ये क्रिटिकल है, ये एक्सपीरियंस बंदों के लिए है। देख रहे हैं आपका ज़्यादा क्रिटिकल डिज़ाइंस इधर बनाना जाता है, तो Autodesk is much more टफ। तो इधर आप देख रहे हैं इसका कुछ डिफरेंस है। तो इधर function, contour, dimension, editing, sketching, function, extrude, कुछ कुछ फंक्शंस में भी SolidWorks और Autodesk Inventor में डिफरेंस है। पर आप एक सॉफ्टवेयर जानने के बाद बड़े आसानी से अनदर सॉफ्टवेयर में स्विच कर सकते हैं। तो इधर हम देखा SolidWorks, CATIA, Creo। तो आप बिगिनर है then SolidWorks सीखिए, उसके बाद एक साथ CATIA और Creo start कर सकते हैं, उसके बाद ही आप Inventor में जाइए। और एक आप इस चारों सॉफ्टवेयर को एनालिसिस सॉफ्टवेयर ANSYS, LS Dyna इसमें एक्सपोर्ट कर सकते हैं, उसको एनालिसिस कर सकते हैं, finite element analysis, computational fluid dynamics analysis सब कर सकते हैं। तो यही है हमारा प्रेजेंटेशन। प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नया नया वीडियो के लिए।